दोस्तों, आज हम लोग E-Yeh-Shure की लिखी हुई एक छोटी सी पोएम पढ़ेंगे जिसका टाइटल है Beauty, जिसमें इन्होंने बेहद ही अच्छे तरीके से बताया है कि Beauty क्या होती है। ये पोएम तीन स्टैंजाज में बटी हुई है। तो चलिए दोस्तों, इस पोएम को लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं। Beauty is seen in the sunlight. कवि कह रही है कि सुंदरता को हम लोग सूर्य की रोशनी में देख सकते हैं। The trees, the birds, corn growing and people working और डांसिंग फॉर their harvest. कवि कह रही है कि सूर्य की रोशनी में हम लोग पेड़ों को देखते हैं, पक्षियों को देखते हैं, उगती हुई फसलों को देखते हैं, काम करते हुए लोगों को देखते हैं और वैसे लोग जिनकी फसल तैयार हो चुकी है उन्हें खुशी से नाचते हुए देखते हैं। तो पोएट कहती है कि सुंदरता देखने वालों की आंखों में होती है। यह एक व्यक्ति का दृष्टिकोण है। सुंदरता हर जगह है जिसे हम लोग सूर्य की प्रकाश में देखते हैं। Beauty is heard in the night. सुंदरता को हम लोग रात के अंधेरे में सुन सकते हैं, इसे अनुभव कर सकते हैं, इसे महसूस कर सकते हैं। Wind sighing, rain falling और a singer chanting anything in earnest. सुंदरता महसूस किया जाने वाला चीज़ है जिसे हम लोग रात के अंधेरे में महसूस कर सकते हैं, जैसी बहती हुई हवाओं को महसूस कर सकते हैं, बारिश की गिरती हुई बूंदों को सुन सकते हैं, उसे महसूस कर सकते हैं, गीत को गाने वाले गायक की आवाज़ को महसूस कर सकते हैं, उसे सुन सकते हैं जो कि ईमानदारी पूर्वक गीत को गा रहा है और उसमें सुंदरता को देख सकते हैं। Beauty is in yourself. सुंदरता तुम्हारे अंदर है, तुम में भी सुंदरता है। Good deeds, हैप्पी thoughts. सुंदरता तुम्हारे अच्छे कर्मों में है, तुम्हारे अच्छे विचारों में है। That repeat themselves in your dreams, in your work and even in your rest. जो कि तुम्हारे ड्रीम्स में, तुम्हारे वर्क में, तुम्हारे रेस्ट में देखा जा सकता है। वो सुंदरता हमेशा तुम्हारे अंदर रिपीट करते रहता है। पोएट यहाँ कह रही है कि सुंदरता को ढूंढने की कोई आवश्यकता नहीं है, ये हमेशा हर एक जगह पे होता है। इसे हम लोग सूर्य के प्रकाश में देख सकते हैं, रात के अंधेरे में सुन सकते हैं, इसे महसूस कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ये पोएम कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।